तो बीस हज़ार से कम के अंदर iQOO Z9s से काफ़ी अच्छा ऑप्शन था। बट रिसेंटली Realme ने Narzo 70 turbo को इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया और उस फोन को बेस्ट परफॉर्मेंस सेंट्रिक फोन बताया जा रहा है। बट सेम चिपसेट तो CMF phone one के अंदर भी है, तो चीजें जितनी सिंपल लग रही है उतनी है नहीं। तो iQOO Z9s खरीदे या फिर Realme का Narzo 70 turbo, बहुत ही शॉर्ट और सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हुए जाना। सबसे पहले तो ये जो प्राइस पॉइंट वाला कंफ्यूजन है ना, इसको खत्म कर लेते हैं। ऑफर वगैरह लगा के आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी के साथ में iQOO Z9s अट्ठारह हजार के अंदर मिल जाएगा, लेकिन Realme Narzo 70 turbo को आप सिर्फ सोलह हजार के अंदर खरीद सकते हो। और इसके अंदर एक six one twenty eight GB variant भी आता है जिसको आप पंद्रह हजार के अंदर खरीद सकते हो। तो ऑफर वगैरह लगा के Realme ज्यादा सस्ता है, लेकिन इसके अलावा क्या डिफरेंस है? सबसे पहले तो लुक वाइज दोनों फोन देखने में काफी अच्छे लगते हैं और दोनों फोन प्लास्टिक बिल्ड लेकर आते हैं। बिल्ड क्वालिटी दोनों का अच्छा है, लेकिन प्रैक्टिकली iQOO Z9s ज्यादा कंफर्टेबल और ज्यादा प्रीमियम फील होगा, क्योंकि इसके अंदर साइड एजेस कर्व है, वहीं Realme में आपको फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलता है और 500 mAh की बैटरी ज्यादा होने के बावजूद ये फोन ज्यादा हल्का फील होगा। आईपी रेटिंग दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम है और हैप्टिक्स दोनों में डिसेंट टाइप के है। रही बात डिस्प्ले की तो वो भी सिमिलर सा है, बस एक डिफरेंस है। iQOO आता है थ्री डी कर्व डिस्प्ले के साथ में, वही Narzo 70 turbo में आपको फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलेगा। साइड बेजल्स ना के बराबर है, तो कंटेंट देखने का ज्यादा मजा आपको iQOO Z9s के साथ में आएगा। दोनों डिवाइस के अंदर आपको full H D plus one twenty hertz का एमोलेड डिस्प्ले दिया है। डिटेल्स वगैरह कलर्स वगैरह दोनों के अंदर कमाल के देखने को मिलते हैं और दोनों डिस्प्ले फोर के एच डी आर को भी सपोर्ट करते हैं। अब डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको कर्व डिस्प्ले वाला फोन पसंद है या फिर फ्लैट डिस्प्ले वाला। बाकी सिक्योरिटी के लिए दोनों फोन में अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है जो कि काफी अच्छे से काम कर रहा है। साउंड के लिए दोनों फोन ड्यूअल स्पीकर्स लेकर आते हैं, दोनों में साउंड क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी। 3.5 का ऑडियो जैक iQOO के अंदर तो मिसिंग है, लेकिन हाँ Realme के अंदर आपको देखने को मिलेगा। बात करें सॉफ्टवेयर की तो यहाँ पर भी almost similar kind of experience आपको मिलेगा। दोनों फोन एंड्रॉइड 14 के ऊपर आ रहे हैं, एक आता है Realme UI के साथ में, एक आता है फनटच OS के साथ। ब्लॉटवेयर्स आपको दोनों फोन में भर भर के देखने को मिलेंगे और फालतू के जो रिकमेंडेशन है वो भी आपको मिलते हैं। तो सबसे पहले तो आपको उनको डिसेबल करना पड़ेगा और फालतू ऐप्स को अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। सॉफ्टवेयर प्रॉमिस ऐसा है कि टू प्लस थ्री ईयर्स के अपडेट्स दोनों ही ब्रांड ने प्रॉमिस किए हैं। अपडेट जो है ना वो आपको रेगुलर मिलते हैं, तो यहाँ कोई चेंज नहीं है। देखा जाए तो चिपसेट वाइज भी कोई खास चेंज नहीं है। दोनों फोन में आपको मीडियाटेक का 7300 प्रोसेसर दिया है। कुछ नया दिखाने के लिए Realme ने यहाँ पर एनर्जी नाम ऐड कर दिया। वैसे प्रोसेसर ऑलमोस्ट सेम है, same processor CMF phone one में था, सेम iQOO Z9s में था और अभी Realme के Narzo 70 turbo में दिया है। अगर आप वन टू टू स्कोर देखोगे तो आपको Realme के अंदर ज्यादा बेटर देखने को मिलेंगे, जिसका रीजन ये है कि यहाँ पर जो स्टोरेज है वो UFS 3.1 का देखने को मिलता है, जबकि iQOO Z9s के अंदर UFS 2.2 का दिया है। डे टू डे में दोनों डिवाइस आपको ऑलमोस्ट सिमिलर परफॉर्मेंस निकाल कर देंगे। दोनों में ऐप ओपनिंग काफी अच्छी है, मल्टीटास्किंग आप कर सकते हो, पर गेमिंग के अंदर आपको एक डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो Realme वाला है वो 90 FPS पर आपको गेमिंग करवाता है, जबकि iQOO के अंदर आपको 60 FPS का ही ऑप्शन मिलता है। तो iQOO वाले में कहीं ना कहीं 90 FPS setting unlock नहीं मिलती और UFS 3.1 storage होने की वजह से Realme वाला आपको थोड़ा सा फास्ट फील होगा। बाकी बैटरी वाइज देखा जाए तो iQOO Z9s यहाँ पर ज्यादा बेटर ऑप्शन है, क्योंकि इसके अंदर आपको मिलती है पचपन सौ एम एच की बैटरी, जबकि रियलमी में आपको सिर्फ पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी है। दोनों डिवाइस 44 45 वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं, लेकिन iQOO z9s पे पाँच सौ एम एच की बैटरी ज़्यादा होने के कारण इसका जो बैटरी बैकअप है वो आपको कमाल का देखने को मिलेगा। कनेक्टिविटी के लिए दोनों फोन में फाइव जी दिया है, आठ से नौ फाइव जी के बैंड देखने को मिलते हैं। फाइव जी भी दोनों में अच्छा खासा काम कर रहा है। इसके अलावा ड्यूअल माइक आपको मिलते हैं। साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग आप दोनों के साथ में कर पाओगे, लेकिन आपको ओ डायलर ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। सिम स्लॉट आईकू के अंदर आपको डुअल मिलता है, लेकिन रियलमी के अंदर आपको हाइब्रिड का ऑप्शन मिला है। कैमरास को लेकर ऐसा है कि देखो, चाहे रियर कैमरा हो या फिर इसका front camera, iQOO Z9s यहाँ पर आपको ज्यादा बेटर कैमरा ऑफर करता है। अब आईकू के अंदर वीवो का ऑप्टिमाइजेशन है तो कैमरा किस तरह का क्वालिटी आपको देगा इसका I think मुझे बताने की जरूरत नहीं है। वीवो के जो कैमरास होते हैं ना वो ज़्यादा अच्छे से ऑप्टिमाइज होते हैं, चाहे डिटेल्स की बात करूँ, चाहे कलर्स की बात करूँ या फिर ओवरऑल स्किन टोन्स की। दोनों फोन के कैमरास आपको फोर के थर्टी एफ पर वीडियो बनाने का ऑप्शन मिलेगा। आईकू के वीडियो ज़्यादा स्टेबल होते हैं। बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की, तो देखो परफॉर्मेंस वाइज दोनों डिवाइस ऑलमोस्ट सेम है, प्रोसेसर दोनों के अंदर सेम देखने को मिलता है। अगर आप गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं तो रियलमी में नाइन्टी एफ तक का गेमिंग करने का ऑप्शन आपको मिलेगा और कम प्राइस पॉइंट पर भी ये डिवाइस आ रहा है तो आप इसके साथ में जा सकते हैं। अदरवाइज इस प्राइस पॉइंट में कंप्लीट बैलेंस फोन चाहिए तो फिर आपको iQOO z9s के साथ में जाना चाहिए। तो बहुत ही शॉर्ट और सिंपल तरीके से मैंने आपको बता दिया कि दोनों में से कौन सा फोन के साथ में आपको जाना चाहिए। I hope video आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।